तो हम लोग शुरू करने जा रहे हैं अपना जुरिस्प्रूडेंस का लास्ट टॉपिक, और इसके बाद जुरिस्प्रूडेंस ख़त्म हो जाएगा। इसके इतना अगर आप लोग पढ़ लेते हैं तो मेरा दावा है कि आपका सारा का सारा क्वेश्चन आठ में से पाँच क्वेश्चन आप गारंटी के साथ बना के आएँगे। तो हमारा लास्ट टॉपिक है जिसका नाम है source of law. Source of law के बारे में हम लोग जानेंगे और इसको समझने का प्रयास करेंगे। तो मैं ज़्यादातर इसमें डिक्टेट करूँगा, बहुत कम लिखूँगा, आपको बहुत पहले से मालूम है, इसीलिए देखिए। तो जो सोर्स Of Law है उसमें हम लोग देखेंगे, चीज़ों को समझेंगे। जो जुरिस्प्रूडेंस में जो भी चीज़ें आई, आई हैं जुरिस्प्रूडेंसिया से आई हैं, जिसका मतलब होता है साइंस और नॉलेज Of Law, और ये वास्ट एरिया ऑफ स्टडी है। इसमें बहुत सारे आइडियोलॉजी थ्योरी हैं और ये बनाया गया है। ये इंक्लूड करता है relation of law with individual और सोशल इंस्टीट्यूशन के साथ कि आपका कैसा कैसा सोशल इंस्टीट्यूशन और लोगों के साथ होगा। Within the scope of its study, अपने स्कोप ऑफ स्टडी से देर आर वेरियस सोर्सेज, बहुत सारे सोर्स है जहाँ से हम लोग लॉ को डिराइव कर सकते हैं। सेवरल जूरिस्ट और स्कॉलर आए, उन्होंने अलग अलग प्रकार से चीज़ों को बताने की कोशिश किया। जो मोस्ट कॉमन सोर्स है उसके बारे में हम लोग जानेंगे, जो है legislation है, जुडिशियल Precedent है और कस्टम है, इस तीनों के बारे में जानेंगे। तो law and source, law and source of law according to John Chipman Gray के कहना चाहे, हार्वर्ड लॉ स्कूल प्रोफेसर थे, वो कहना चाह कहते हैं कि जो law, the law of the state और any organised body of men is composed of the rules which the courts that the judicial organ of the body lays down for the determination of legal right and duty. यानी इनका मोटा मोटी यही कहना है कि लॉ तो इसलिए बनाया जाता है ताकि लोगों को लीगल राइट और ड्यूटी मिल सके। और tough Gray's definition has been criticise for being narrow, तो नैरो कहने के क्रिटिसाइज किया गया। He distinguished law from source of law, इन्होंने लॉ को सोर्स Of Law से अलग बता दिया। According to him law has evolve through case law, law जो है वो केस लॉ से इवॉल्व होता है। And source of law where we get the content and validity of law from, तो हम लोग वहीं से वैलिडिटी पाते हैं केस लॉ से, ये उनका कहना था। Essentially law refers to the rulers और code of conduct and its sources refers to the material from which it gets its content. यानी जो लॉ है वो रेफर करता है रूल को, कोड को, जहाँ से हम उसको डिराइव करते हैं और जो भी मटेरियल चीज़ें हैं वो इसमें आती हैं। उसके बाद जो है type of source of law, John Salmond ये लीगल रिसर्चर थे, इनका कहना है कि जुरिस्प्रूडेंस जो है वो क्लासिफाइड सोर्स Of Law है। ये दो प्रकार का है, मटेरियल सोर्स और फॉर्मल सोर्स। मटेरियल सोर्स वो सोर्स है जो सोर्स हम लोगों को लॉ में कंटेंट दे और मैटर दे, वैलिडिटी दे। ये दो प्रकार का हो सकता है, जो लीगल हो सकता है और हिस्टोरिकल हो सकता है। अब आते हैं लीगल सोर्स। तो लीगल सोर्स ऐसा सोर्स है जो हम लोगों को बताता है कि क्या लीगल रूल हम लोगों को फॉलो करना चाहिए, क्या ये नेचर में है फॉलो होने लायक, और ये सोर्स जो है इंस्ट्रूमेंटल है और ये परमिट देता है कि लोगों को ये सारी चीज़ें को फॉलो करें। तो क्या क्या है, legislation है, Precedent है, कस्टमरी लॉ है और कन्वेंशनल लॉ है। हिस्टोरिकल सोर्स बहुत सारे सोर्स थे जिससे इन्फ्लुएंस होकर लॉ को बनाया गया, उसको वैलिडिटी दी गई है। फॉर्मल सोर्स बहुत सारे फॉर्मल सोर्स हैं जो स्टैट्यूट और जुडिशियल Precedent के रूप में है, मॉडर्न फॉर्म में उसको ला के बनाया गया है।
केटॉन जी ने बताया है कि सालमंड जो है वो फ्लॉ फ्लॉड कर गए, अच्छे से नहीं बता पाए। केटॉन ने सोर्स Of Law को जो बताया है बाइंडिंग सोर्सेज और परसुएसिव सोर्सेज, यानी जो भी लॉ है या तो वो बाइंडिंग होगा, सबको मानना पड़ेगा, और परसुएसिव होगा, किसी को बताएगा कि हाँ आप इसको फॉलो कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर मैंने पहले बता दिया है कि जो फॉरेन जजमेंट है या जो इंडिया का जजमेंट है दूसरे स्टेट का, दूसरे स्टेट के हाई कोर्ट में वैल्यू नहीं होगा, या मोरालिटी, इक्वलिटी, जस्टिस या प्रोफेशनल ओपिनियन जो होगा वो परसुएसिव होगा। ये है। उसके बाद बाइंडिंग सोर्सेज क्या है? बाइंडिंग सोर्सेज जो स्टेच्यूट बनाया गया है, legislation बनाया गया है, जुडिशियल Precedent बनाया गया है और कस्टम बनाया गया है, ये बाइंडिंग होगा। Precedent as source of law, judicial precedent जो है वो सोर्स Of Law है, क्योंकि जुडिशियल डिसीजन जो आते हैं, लीगल प्रिंसिपल उसमें जो दिया गया होता है सबॉर्डिनेट कोर्ट के द्वारा उस पर लागू होता है, फॉलो करना पड़ता है, और जो भी जजमेंट दिया जाता है कोर्ट को मानना पड़ता है, वाइड करना पड़ता है, और इसके होने से इन्फ्लुएंस होता है जुडिशियल Precedent का। तो judicial precedent Kesavananda Bharati case में देख सकते हैं बेसिक स्ट्रक्चर आया था। Gian Kaur versus state of Punjab जो है 1996 का इसमें जजमेंट आया था। इसमें आप देख सकते हैं आर्टिकल 21 के बारे में बात हुआ था और right to die with dignity की बात किया था। तो कोर्ट ने जो कहा था कि right to die is dignified manner is not the same right to live, right to die is an unnatural way, मतलब कि आप अननेचुरल वे में नहीं मर सकते हैं। राइट टू लाइफ मतलब ये नहीं है कि आपको लाइफ में अगर घटना बहुत ज़्यादा परेशान है तो आप मर जाए, नहीं, आप संघर्ष करिए और आगे बढ़िए, मरना जो है वो एकमात्र जो है वो नहीं है। Maneka Gandhi versus Union of India में जो आया था पासपोर्ट एक्ट जो के तहत उसका पासपोर्ट को रोक लिया गया था, तो आर्टिकल 14, 19 और 21 गोल्डन ट्रायंगल बनाया गया था और ड्यू प्रोसेस Of Law लाया गया था और Precedent है आज भी चलता है, जिसके चलते जस्टनेस, फेयरनेस और रीजनेबलनेस चेक किया जाता है कि कोई भी लॉ जस्ट है, फेयर है या रीजनेबल है या नहीं। Indira Sawhney versus Union of India, इसमें क्या कहा गया था फिफ्टी परसेंट ऑफ रिजर्वेशन जो बैकवर्ड क्लास को गया है, दिया गया है रिजर्वेशन, वो जो है क्राइटेरिया है उतना ही रहेगा, ऐसा कहा गया था। और डॉक्ट्राइन ऑफ स्टेयर डिसाइसिस जो आर्टिकल वन ट्वेंटी आर्टिकल 141 में है सुप्रीम कोर्ट के, तो इसको आप देख सकते हैं, जिसमें ये कहा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट के पास पावर है, उसके सबऑर्डिनेट कोर्ट है उसको मानेंगे। डॉक्ट्राइन ऑफ रेस जुडिकाटा, तो जो रेस जुडिकाटा है सब्जेक्ट मैटर है जो भी है, जो लॉ सूट में जो भी चीज़ें कही गई हैं उस पर जो भी पार्टी है वो बार्ड होगी, उसको वो सारे काम करने होंगे जो काम कोर्ट के द्वारा कहा गया होगा। कोई भी नया मटेरियल फैक्ट अगर आता है तो वो रेज नहीं किए जा सकते हैं, उस क्लेम नहीं किए जा सकते हैं, क्यों जब तक प्रीवियस सूट का डिसीजन आ जाए, सूट के डिसीजन के बाद उसको बाद में क्लेम वगैरह कर सकते हैं, अलग बात है। तो रेस जुडिकाटा का मतलब यही है कि सब्जेक्ट मैटर जो है वो सब्जेक्ट मैटर क्या है वो एडजस्ट कर दिए गए हैं, वो फैसला दे दिया गया है। यही होता है डॉक्ट्राइन ऑफ रेस जुडिकाटा, जिसमें पार्टी जो है वो बार होते हैं, पार्टी को रोक दिया जाता है कि सेम इशू को लेके आप दोबारा कोर्ट में नहीं जा सकते हैं। जो रेस जुडिकाटा है जो सिविल कोर्ट में आपको सीपीसी में पढ़ने को मिलेगा। अब आते हैं रेशियो डेसेंडेडाई, डेसेंडेडाई या डेसेंडिडी जो भी पढ़ें, रेशियो डेसेंडाई। सालमंड के अनुसार ये है जो जुडिशियल डिसीजन है ये कंटेन करता है लीगल प्रिंसिपल और उसमें ऑथोरेटिव एलिमेंट होता है। रेशियो डिसेंडाई का मतलब होता है कि रीजन फॉर the decision, जो आपने डिसीजन दिया, कोर्ट ने जो डिसीजन दिया किस आधार पर दिया, उसी को रेशियो डिसेंडाई कहते हैं। कोई भी स्टेच्यूट जो है, कोई Precedent जो है उसमें फॉलो किया तो क्या किया, तो जो भी है सारे प्रिंसिपल को बताना पड़ता है और जो भी प्रिंसिपल है गवर्न करता है डिसीजन को कि हाँ इस प्रिंसिपल के आधार पर हमने डिसीजन को दिया। जैसे उदाहरण के तौर पर मेनका गांधी में क्या दिया कि जो भी लॉ है आप सही से नहीं कर रहे थे, बाद में आप उसके पासपोर्ट को जब्त कर लिए, उसकी लाइफ है, ट्रैवल अब्रॉड आप कैसे रोक सकते हैं वो अगर सही काम से जा रहा है तो। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इसमें रीजन था ना किसी के लाइफ के साथ खिलवाड़ हो रही थी, तो ये सारी चीज़ें हैं। ऑबिटर डिक्टा, तो ऑबिटर डिक्टा जो है एक प्रकार का वे है जिससे लॉ जो है वो चीज़ों को बताता है। जज जो है वो अपना जो भी केस डिक्लेयर करते हैं तो उसमें जो लीगल प्रिंसिपल होते हैं हाइपोथेटिकल सिचुएशन को देख के बताते हैं और इसका जो ज़्यादा वैल्यू नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ उसी केस में वैल्यू होता है, बस वो जज का जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो ऑबिटर डिक्टा कहलाता है। उसका इम्पैक्ट जो होता है उतना ज़्यादा नहीं है। टाइप्स ऑफ Precedent, Precedent जो है एक ऑथोरिटेटिव है, एक परस्यूसिव है। तो ऑथोरिटेटिव जो है जो ऑथराइज किया गया है उसको फॉलो करना होगा, परस्यूसिव को नहीं करना पड़ेगा। एब्सोल्यूट ऑथोरिटेटिव जो पूरा पूरा एब्सोल्यूट है वो Precedent है वो मानना ही पड़ेगा, आप उसको डिसोबे नहीं कर सकते हैं तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। एक है कंडीशनल ऑथोरिटेटिव, यानी कंडीशनली जो है वो चेक किया जाएगा, सर्टेन कंडीशन पर ये लागू होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। उसके बाद ओरिजिनल एंड डिक्लेरेटरी, जो भी ओरिजिनल है डिक्लेरेटरी है वो मानना पड़ेगा जो जजमेंट दिया गया होगा। उसके बाद है factors increasing the authority of Precedent, तो जो भी Precedent की अथॉरिटी को बढ़ाता है बहुत सारे फैक्टर हैं। यूनिनिमस डिसीजन आ जाए ये किसी जज के द्वारा या अप्रूव कर दिया जाए कोर्ट के द्वारा, हायर कोर्ट के द्वारा, तो मानना पड़ेगा। उसके बाद जो इनएक्टमेंट करा दिया जाए इंस्टीट्यूट का कोई लॉ वगैरह बना के, या ज़्यादा जज की बेंच डिसीजन को दे दे तो वो चेंज हो सकता है। तो फैक्टर ये सब हैं। उसके बाद अगला है factor decreasing the authority of the Precedent, तो जो भी है इससे क्या हो सकता है, एब्रोगेशन आ सकता है, जजमेंट में रिवर्सल हो सकता है, एब्रोगेट किया जा सकता है जजमेंट रिवर्सल करके जो भी है डिक्रीज किया जा सकता है उसकी वैल्यू को, या ओवर रूल किया जा सकता है हायर कोर्ट के द्वारा जो भी डिसीजन दिया गया हो। हाई कोर्ट दिया है तो सुप्रीम कोर्ट उसको ख़त्म करता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट दिया है तो उसको हाई कोर्ट ख़त्म कर सकता है। तो इस प्रकार की चीज़ें हैं। हाँ, तो जो भी एब्रोगेशन है वो स्टैट्यूटरी रूल इनेक्ट कर सकता है। एफर्मेशन जो है वो रिवर्सल है। इनकंसिस्टेंसी जो है वो देखा जाएगा, अगर इनकंसिस्टेंट है तो उसको भी ख़त्म कर दिया जाएगा। इनकंसिस्टेंसी जो है इसको चेक किया जाएगा और एररनेस को सही करने की कोशिश की जाएगी। अब आते हैं legislation जो सोर्स Of Law है, तो legislation में जो legislation सुप्रीम legislation है वो लॉ बनाते हैं। सबऑर्डिनेट legislation जो मैंने आप बताया था पहले वाले वीडियो में, जो उनको बोलता है कि आपको ये काम करना है। एग्जीक्यूटिव legislation जो एग्जीक्यूटिव करते हैं कि हाँ ये काम कराना है। कॉलोनियल legislation जो अलग अलग उनको काम दिया जाएगा। जुडिशियल legislation जो जज जो लेजिस्लेट कर रहे हैं, कोई भी लॉ बना दे रहे हैं गैप के लिए या कोई भी घटना घट रही है उसके खिलाफ, ताकि लोगों को मदद मिल सके। म्यूनसिपल लेजिस्लेशन जो म्यूनसिपलिटी में लोग रहने वाले होंगे उनका लिए है। ऑटोनॉमस लेजिस्लेशन जो मैं बता चुका हूँ, जो ऑटोनॉमस लोग होते हैं, जैसे उदाहरण के तौर पर जो हमारा दिल्ली यूनिवर्सिटी है उनकी टाइमिंग है एल सी टू की आठ से दो, तो आठ से दो ही है। वो कोर्ट नहीं कह सकता है कि आप नॉर्मल कंडीशन में कि आप सुबह में चार बजे से बारह बजे तक कर लो ठंड गर्मी के दिन में, तो उनकी ऑटोनोमस लेजिस्लेशन है, तो प्राइवेट और पब्लिक दोनों के लिए है। उसके बाद जो है custom as a source of law, custom पे आते हैं तो जो भी कस्टम है जो बताया गया है हमारे समाज में, ये सोसाइटी में जो चलता आ रहा है उस चीज़ों को देखते हैं और उस चीज़ों को देखने के बाद वो जो है वो कंटिन्यूअस होता है और वो चीज़ें समाज के लिए सही हैं, तो उस चीज़ों को हम लोग डेवलप करते करते लॉ का रूप दे देते हैं और उसको लॉ में लिख देते हैं और वो फॉलो होने लगता है। जैसे कि ट्राइब के बहुत सारे कस्टम है मैरिज में वो फॉलो होते हैं, सेक्शन टू क्लॉज टू में हिंदू मैरिज एक्ट में बताया गया है। उसके बाद क्या क्या देखा जाता है वैलिड कस्टम होने के लिए, रीजनेबिलिटी, क्या वो रीजनेबल है, क्या वो सही है, वो प्रैक्टिकल है, क्या उसको फॉलो किया जा सकता है मॉडर्न डे सोसाइटी में, ठीक है तो मान लिया जाएगा। एंटिक्विटी, ये क्या है, वो पुराना है तो ये जो है वो पुराना होना चाहिए और बहुत टाइम टाइम से ख़त्म हो, पुराना चलते आना चाहिए और इमोमोरियल होना चाहिए, यानी यादगार होना चाहिए। सर्टेनिटी होनी चाहिए कस्टम में, जो कस्टम है वो क्लियर होनी चाहिए, अनएम्बिगुअस होना चाहिए, लोग उसको अच्छे से समझ सकें और फॉलो कर सकें। उसके बाद क्या है, कन्फर्मिटी विथ स्टेच्यूट, स्टेच्यूट जो है टाइम टू टाइम उसको चेक करना चाहिए सही है या नहीं है, कंटिन्यू करने से पहले कंटिन्यूटी इन प्रैक्टिस चलते आना चाहिए, बीच में नहीं टूटना चाहिए उसका फ्लो, लगातार पाँच साल दस साल बीस साल ऐसे चलना चाहिए, ऐसा नहीं कि दो साल चला फिर छोड़ दिए फिर आगे कंटिन्यू कर लिए, तो कस्टम नहीं जानेगा माना जाएगा। Must not be in opinion to public policy, तो जो भी है कस्टम जो है वो पब्लिक पॉलिसी के खिलाफ नहीं होना चाहिए। मस्ट बी इन जनरल और यूनिवर्सल, ऐसा होना चाहिए जो जनरल होना चाहिए और सभी जगह मान्य है, ऐसा होना चाहिए। जो कस्टम है वो बाइंडिंग ऑब्लिगेशन होते हैं, कस्टम जो है वो फॉलो किए जाते हैं सोसाइटी के द्वारा, और लीगल बाइंडिंग होती है कस्टम में, ऑब्लिगेशन होता है कस्टम में, लॉ जो होते हैं वो बताए जाते हैं, लीगल कस्टम होता है जो लॉ के द्वारा बनाया गया है, कन्वेंशनल कस्टम होता है जो चलते आ रहा है कन्वेंशनली जो फॉलो किया जा रहा है समाज में, जो लिखा हुआ नहीं है फिर भी वो फॉलो होता है। तो कस्टम और Precedent में ये डिफरेंस है कि कस्टम जो है वो इंसान खुद से बना लेता है और Precedent जज के द्वारा बनाया डिसीजन होता है, और कस्टम को बाद में चेक किया जा सकता है सही है या गलत है, गलत है तो उसको हटाया जा सकता है। अब हम कंक्लूजन पे आते हैं तो ये हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि सोर्स Of Law जो है अलग अलग है, सबकी अपनी अपनी वैल्यू है, Precedent कस्टम और legislation की सब बनाए हैं, सब इसलिए रखा गया है कि सब एक दूसरे को सपोर्ट करके एक अच्छे लॉ एंड ऑर्डर इंडिया में या वर्ल्ड में ला सकें और लोगों को हेल्प पहुंचा सकें। तो ये एक प्रकार का रिफ्लेक्शन है सोसाइटी पर जो बताता है जनरेशन को कि आपको ये सारी काम करनी चाहिए, ऐसे करके आप अपने लाइफ को बेहतर बना सकते हैं और लाइफ हमारे इंटरप्रेट करके इन चीज़ों को अच्छे से हम अपने लॉ एंड ऑर्डर को चला सकते हैं। तो हमारा यहाँ पर जूरिस्प्रूडेंस का सिलेबस ख़त्म होता है, thank God आज ख़त्म हो गया। तो आप लोग जब भी देखिएगा जो भी डाउट है पूछ सकते हैं। जूरिस्प्रूडेंस में जितना मैंने पढ़ा दिया है इसको आप अच्छे से पढ़ लेंगे, नोट्स बना लेंगे, तो उम्मीद है कि आप पांच क्वेश्चन अच्छे से कर सकते हैं। इसके अलावा भी आपको अगर कुछ लगता है तो वो भी साथ साथ पढ़ लीजिएगा, लेकिन इसको छोड़ के नहीं जाइएगा क्योंकि इतने में जूरिस्प्रूडेंस का सारा सार है जो मैंने बता दिया है और इससे जूरिस्प्रूडेंस के सारे क्वेश्चन कर सकते हैं। All the best for your exam, अच्छे से पढ़ते रहिएगा।
ज़्यादा टेंशन नहीं लीजिएगा और एग्ज़ाम को बहुत कैजुअल वे में दीजिएगा तो सब अच्छा होगा, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। और मैं बता दूं कि आप सिस्टमेटिक वे में लिखिएगा जैसे जैसे जो बताया गया है, और ज़्यादा कटिंग नहीं करिएगा और ए बी सी ध्यान दीजिएगा लिखते समय क्वेश्चन में। और जब आपका पेज खत्म हो जाता है, क्वेश्चन टू के लिख रहे हैं मान लेते हैं उसका ए और बी खत्म हो गया तो नए पेज से लेकर करिएगा, दोनों तरफ लाइनिंग नहीं दीजिएगा, एक ही तरफ लाइनिंग दीजिएगा। और आप सब जब ख़त्म कर दीजिएगा तो एक दो लाइन खींच दीजिएगा और कट मार के ख़त्म होने के बाद लंबा सा लाइन उसके नीचे दो एक लाइन छोड़ के दो लाइन, ताकि पता चल जाए कि यहाँ पर ख़त्म हुआ है, उसके बाद नया चीज़ शुरू करिएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग जूरिस्प्रूडेंस का पूरा कोर्स देखे समझे और आपके लाइफ में ज़रूर चेंज आए, इसी उम्मीद के साथ जूरिस्प्रूडेंस के कोर्स को यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।